हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में फ्रेंड्स आज मैं आपको ऐसा असरदार नुस्खा बताने वाली हूँ जिससे आपकी तवचा इंस्टेंट ग्लो करने लगेगी ब्राइट हो जाएगी और इतने चमकदार हो जाएंगे आप कि लोग आपसे पूछेंगे आपके निखार का राज जी हाँ फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए ऐसा नुस्खा लेकर आई हूँ जिसकी हैप से आप बेहत खूब सूरत नजर आएंगे तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें यूज करना है यहाँ पे रोज वाटर रोज वाटर हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है अंदर के सारे डर्ट को पल्यूशन को निकाल देता है और हमारे पोर्स को भी बंद करता है यानि कि क्लोज कर देता है और हम यूज़ करेंगे यहाँ पर लेमन, फ्रेंट्स हम लेमन इसके लिए यूज़ करेंगे क्योंकि नीमू का जो रस होता है, वो ब्लीचिंग का काम करता है, गंदगी को बाहर निकाल फेकता है और हमारे स्किन को निखार देता है, तो आईए अब मैं आपको पताती हूँ कि कैसे इस्तिमाल करना है इस नुस्खे को, फ्रेंट्स सबसे पहले हम लेंगे रोज वाटर, लगभग दो चम्मच, और अब हम इसमें एड करेंगे नीमू का रस, आप इसमें से ये बीज निकाल सकते हैं, तो फ्रेंट्स अब ये लिक्विड तयार हो चुका है, जिसे हम अपने फेस पे अपलाए करने वाले हैं, और ये बहुत ही असरदार लिक्विड है फ्रेंट्स, इसको लगाने के बाद आपको ऐसा लगेगा, जैसे ये किसी चमतक से कम नहीं है, तो आइए फ्रेंट्स अब में आपको बताती हूँ कि इसका इस्तिमाल कैसे करना है, फ्रेंट्स हम कॉटन लेंगे और कॉटन की हेल्प से हम अपने फेस को इस लिक्विड के माध्यम से क्लीन करेंगे, कुछ इस तरीके से हम अपने स्किन पे अपलाए करें और जैसे हम मसाज करते हैं, उस तरीके से लगाएंगे, जिससे आपके पोर्स भी क्लोज होंगे और जो भी अंदर पल्यूशन या गंदगी होगी, स्किन में वो रिमूव हो जाएगी, ऐसा आप पांच से साथ मिनट तक कर सकते हैं, और बाद में आप इसे वाश कर सकते है तो फ्रेंट्स अब पांच से साथ मिनट तक इसे रखने के बाद हम इसे पोच लेंगे, या तो ठंडे पानी से आप इसे धो सकते हैं, मैं यहाँ पे कॉटन से इसे पोच रहे हूँ तो फ्रेंट्स ये था राम बार्ड नुस्खा जो आपके स्किन के लिए बेहत फायदे मन्थ है और मुझे उम्मीद है कि आप जरूर घर पर ट्राइ करेंगे और हमारे कमेंट बॉक्स पर हमें जरूर मेंशन करेंगे कि इसका क्या रिजर्ट था दोस्तों आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले